हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? तो फ्राइड फ़िश की रेसिपी मेरे स्टाइल में शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने डेढ़ के जी रोहू फ़िश लिया है, जिसका मैंने हेड अलग कर लिया है और जो बाकी पोर्शन था उसे मैंने एक बाउल में डाल दिया है। सबसे पहले मैं इसमें दो एग डालूँगी। यॉक के साथ ही एग डालें, उसके बाद नमक, हल्दी, धनिया, मिर्ची, ये सब आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। बस धनिया पाउडर का इस्तेमाल ज़्यादा ना करें। बाकी अगर आप मिर्च ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा लें। नमक तो हम लोग सब बराबर ही खाते हैं, बट कुछ लोगों को फीका पसंद होता है, कुछ लोगों को ज़्यादा। तो बस आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल लें। फिर लहसुन अदरक का पेस्ट जो है वो मैंने एक चम्मच के करीब इस डेढ़ के जी मछली में मैंने इसे डाला है। और फिर हम इसे अच्छा सा मिक्स देंगे ताकि ये जो एग है वो प्रॉपर वे में मिक्स हो जाए। और ये देखिए, एक बाहर में जो एक कोटिंग होता है ना, बिल्कुल उस तरीके का एग वाली कोटिंग हो जाए। ये मैंने एग इसलिए डाला है ताकि ये हमारे फ़िश को एक क्रंची फ्लेवर देगा और ये बहुत अच्छा लगेगा। चाहे आप इसे फ्राई करके खाइए या फिर आप ग्रेवी में डाल के खाइए, ये बहुत टेस्टी लगता है। और ये जो बबल्स ज़्यादा बन रहे हैं, इसमें आप मूली का टुकड़ा, जिस समय आप फ़िश डालते हैं उस वक्त आप डालिए तो ये जो झाग बन रहा है ये झाग नहीं बनेगा। मेरे पास मूली नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला। और बस फिर इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे, क्योंकि हमारा फ़िश आप अगर और क्रंची खाना है तो आप और कर सकते हैं, बट मुझे हाफ फ़िश को ऐसे ही खाना है और हाफ को ग्रेवी लगाना है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये लीजिए, मैंने सारे फ़िश को इसमें फ्राई करके रख लिया है और टिश्यू पेपर पे मैं इसलिए निकाली हूँ ताकि एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो अब्जॉर्ब कर लीजिए। और बिल्कुल रेडी है हमारा फ़िश फ्राई। देखिए कितना डिलीशियस लग रहा है। और मैंने ग्रीन चटनी के साथ सर्व किया है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें। Thank you.